नमस्कार बच्चों, तो आइए आज का टॉपिक है human circulatory system. Human circulatory system. बच्चों अब मैं आप लोगों को लिखवाऊँगा नहीं, ठीक है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ लिखवाने में काफी टाइम वेस्ट हो रहा है। तो आज मैं समझा के आप सभी को पीडीएफ के रूप में नोट्स प्रोवाइड हो जाएँगे, वो आपको वेबसाइट पे भी मिल जाएगा और आपके WhatsApp नंबर पे भी मिल जाएगा, दोनों तरीके से मिल जाएगा कि कल को अगर गलती से आपसे डिलीट भी हो जाता है तो वो आप अपने वेबसाइट से उठा सकते हैं, ठीक है। तो कल आपको, कल यानी आज से ही, आज से अगर नहीं हुआ तो कल शाम पांच बजे से आपको सारे नोट्स प्रोवाइड हो जाएँगे इन एडवांस, एडवांस में आपको सारे नोट्स मिल जाएँगे, ठीक है। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको फर्स्ट चैप्टर, सेकंड चैप्टर सबके नोट्स प्रोवाइड करा दूँ। वैसे सॉरी, वो सारे के सारे नोट्स मैं आपकी कॉपी में लिखवा भी चुका हूं, वो आपकी कॉपी में ही आपको दिख जाएँगे, ठीक है। बाकी जो भी जरूरी चीजें हैं वो सारी चीजें मैं अपलोड कर दूँगा, ठीक है। तो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है, या डबल सर्कुलेटरी सिस्टम कुछ भी बोल सकते हैं, या मानव परिसंचरण, परिसंचरण संचरण परिसंचरण तंत्र, मानव परिसंचरण तंत्र, ठीक है। मानव परिसंचरण तंत्र का मतलब क्या है बच्चों, कि किस तरीके से किसी इंसान की बॉडी में ब्लड पूरी बॉडी के अंदर कैसे कैसे सर्कुलेट करती है और वो सर्कुलेट करके क्या-क्या काम करती है, वो सारी बातें आज मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो बच्चों आप लोगों को ये सारी बातें यानी अच्छे से समझाई जाएँगी और अच्छे से बता दी जाएँगी कि आखिरकार इसमें करना क्या है, ठीक है। तो और कोशिश रहेगी मेरी पूरी कि मैं आप लोगों को आज ये पूरा टॉपिक खत्म करा दूँ और नेक्स्ट क्लास में अगर अपलोड कर दिया आज मैंने तो मैं नहीं लिखवाऊँगा नेक्स्ट क्लास में, और अगर नहीं कर पाया तो नेक्स्ट क्लास में लिखवा के परसों तक तो हर हाल में आपको ये सारे के सारे पीडीएफ अपलोडेड मिल जाएँगे, ठीक है। वैसे सारा काम रेडी है, बस अपलोड करना बाकी है, तो अपलोड आपको मे भी मेरे आज पूरी कोशिश है कि आज मिल जाएगी आपको। तो चलिए अब बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं। मैं बच्चों पहले हार्ट का डायग्राम बना रहा हूं और उसके बाद बताता हूं कि आखिरकार क्या पढ़ना है हमें और कैसे पढ़ना है, ठीक है। तो ये मैं दोबारा मिटा रहा हूं क्योंकि मुझे जरूरत पड़ेगी इस जगह की।
बच्चों साथ ही साथ बनाते रहना, ठीक है, साथ ही साथ बनाते रहना, बहुत इंपॉर्टेंट होती है।
शुक्र है काम भी करो। और आंटी कैसी है?
नोट करते चलो बच्चों, नोट कर लो ये, क्योंकि नोट करते ही फिर मैं ये सब मिटा दूँगा, ठीक है।
हम्म। चलिए भाई शुरू करें, शुरू करें। उम्मीद करता हूँ कि आपने ये पूरा का पूरा नोट कर लिया होगा अच्छे से, ठीक है, क्योंकि इसमें मैंने बच्चों सारी चीजें यहाँ पर मैंने कवर कर दी हैं, ठीक है। और अगर डायग्राम, अब कुछ बच्चे कह रहे होंगे कि सर आपने डायग्राम गलत बना दिया, ये है वो है, हम बुक में तो कुछ और है। तो बच्चों वो डायग्राम जो है वो दिल का फोटो सामने से खींचा गया है, और ये जो डायग्राम है ये दिल को पहले बीच में से काटा गया, सेक्शन किया गया और तब ऐसा दिखाया गया है। और यही डायग्राम सबसे ज्यादा इजी है और जल्दी से जल्दी सीख पाओगे और जल्दी जल्दी इसके अंदर आप बता पाओगे कि कहाँ पे कैसे क्या हो रहा है और कैसे जा रहा है। चलिए, तो अगर आपने ये बना लिया है, ठीक है, तो अच्छी बात है। और इसके बाद हम शुरू करते हैं। ये सारे नाम मैंने लिखवा दिए हैं जितने नाम की जरूरत है, ठीक है। और भी एक ना एक दो नाम है जो यहाँ पे मैं भी लिखवाऊँगा, ठीक है। अच्छा, अब बच्चों ध्यान से सुनना कि होता क्या है, ध्यान से सुनेंगे कि होता क्या है। देखिए बच्चों, बच्चों ये पल्मोनरी वेन, ये सॉरी, ये जो डबल सर्कुलेटरी सिस्टम समझा रहा हूँ मैं, human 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 circulatory system समझा रहा हूँ, दोहरा परिसंचरण तंत्र या मानव में परिसंचरण तंत्र जो समझाया जा रहा है, इसका रीजन क्या है? इससे आपको ये पता चलता है कि आपकी बॉडी में ब्लड कैसे सर्कुलेट करता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और बहुत ही ज्यादा एक ऐसा पॉइंट जिसकी वजह से आपका कई सारे जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएँगे और प्लस आपके कई सारे क्वेश्चन इस टॉपिक से बन जाते हैं। तो क्या-क्या बन जाते हैं सबसे पहले सुनेंगे। अच्छा बच्चों देखो, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, हृदय ये जो है हमारा, ये हमारा जो हार्ट है, ये बच्चों चार हिस्सों में बटा होता है, चार चैम्बर्स में बटा होता है। एक चैम्बर है आपका लेफ्ट एट्रियम, बायां आलिंद, इसे एट्रियम की जगह ऑरिकल भी बोलते हैं, ठीक है, ऑरिकल भी बोलते हैं। एक है लेफ्ट वेंट्रिकल, बायां निलय, ठीक है। फिर एक जब दूसरी तरफ आएँगे राइट वेंट्रिकल, दायां निलय, और इस वाले हिस्से को बोलते हैं राइट एट्रियम, दायां आलिंद, ठीक है। एट्रियम को ऑरिकल भी बोलते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो बच्चों ये चार चैम्बर्स में बटा हुआ है। कौन? हमारा हार्ट। चार चैम्बर में क्यों बटा हुआ है अभी पता चलेगा।
अच्छा, इसके बाद हमारे हार्ट के चारों तरफ एक चिकनी लेयर होती है, एक बहुत ही फिसलनदार चिकनी, बहुत ज्यादा हम कहेंगे सॉफ्ट, ठीक है, सॉफ्ट तो नहीं बोलूँगा, चिकनी मतलब क्या कि भाई ऐसी चीज जिसका अगर पकड़े और भाई फिसल जाए, इतना मतलब एक सॉफ्ट लेयर होती है जिसका नाम होता है पैराकार्डियम। क्या होता है? पेरिकार्डियम। हिंदी में बोलते हैं इसको हृदय आवरण। क्या बता बोलते हैं? हृदय आवरण। इंग्लिश में बोलते हैं पेरिकार्डियम। बच्चों ये पेरिकार्डियम क्या होता है? ये हमें शॉक से बचाता है। शॉक मतलब क्या? अचानक से जैसे भाई क्या कोई बुरी खबर किसी ने सुन ली, कहते हैं हार्ट अटैक आ गया, कुछ हो गया, मतलब बहुत सारी बातें होती हैं। तो बच्चे उससे बचाने के लिए ये पैराकार्डियम होता है, जो हमें किससे बचाता है? To protect from shock, to protect from shock, ठीक है, ठीक है भाई, शोक से बचाता है। किससे बचाता है? शोक से बचाता है, ठीक है, किसी भी तरीके के भाई शोक से बचाता है। इस वाले शोक का मतलब होता है कोई गम वगैरह कोई ऐसा सुन लिया, ठीक है, अचानक से, तो उससे बचाता है। अब क्यों, कैसे बचा लेता है? क्योंकि हृदय के, हमारे हार्ट के चारों तरफ एक रेड मसल का मस्कुलर वॉल होता है। मतलब हमारे हृदय के चारों तरफ, हमारे हार्ट के चारों तरफ एक मोटी थिक, ठीक है, मोटी थिक क्या होती है भाई? मस्कुलर वॉल होती है, मसल से बनी हुई वॉल होती है, उसमें हड्डी वगैरह कुछ नहीं होता, पूरा प्योर मसल होता है, ठीक है। तो मस्कुलर वॉल होती है, पेशीय भित्ति होती है। किसके? हार्ट के चारों तरफ। किसके चारों तरफ? हार्ट के चारों तरफ। अच्छा, अब हार्ट को जो पूरी तरीके से सेपरेट करता है उसे कहा जाता है सेप्टम। तो याद रखना, अगर आपसे कोई पूछे कि भाई हार्ट के बीच में जो गैप पाए जाते हैं, हार्ट को बीच में जो गैप पाए जाते हैं, जो हार्ट के चैम्बरों को अलग करता है, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, हार्ट के चैम्बर को अलग करने वाले भाग को क्या कहा जाता है? सेप्टम कहा जाता है, कोष्ठपट कहा जाता है। इसमें लिखा हुआ है वॉल पार्टीशन, मतलब क्या, सारे हिस्सों को क्या कर देता है ये, अलग अलग कर देता है। मैंने पहले इसलिए लिख दिया है वॉल पार्टीशन करने वाला, मतलब जो सारे हिस्सों को क्या कर देता है बच्चों, अलग कर देता है, ठीक है। अच्छा, अब इनको छोड़ के, मतलब क्या, हमने मस्कुलर वॉल पढ़ लिया, मिटा रहा हूं, क्या पढ़ा हमने कि भाई जितनी भी मसल होता है, मतलब क्या पूरा का पूरा जो हार्ट होता है वो मस्कुलर वॉल से बनता है, ये पढ़ लिया हमने। पैराकार्डियम भी पढ़ लिया हमने, ठीक है, लिख लिया होगा अब तक आपने कि हाँ भाई क्या हमें शॉक से बचाता है, हार्ट अटैक वगैरह जैसी बीमारियों से आने से ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो ये सब लिख लिया आपने। उसके बाद आपने क्या लिखा, कोष्ठपट सेप्टम, मतलब क्या सारे चैम्बर्स को अलग करने वाला हिस्सा कौन सा है, सेप्टम है, हिंदी में कोष्ठपट, जो क्या करता है, वॉल पार्टीशन करता है। ये भी नोट कर लिया होगा आपने, ये भी मिटा देता हूं। अब ये तो थी चलो भाई ज्ञान वाली बातें हमने कर ली, लेकिन काम अब कौन क्या क्या करेगा, कैसे कैसे करेगा, अब यहां देखेंगे, अब समझेंगे यहां से। चलो भाई मैं यहां पे बना रहा हूं लंग्स, फेफड़े, ठीक है। अच्छा बच्चों, अब आपको अच्छे से पता है हमने फेफड़ों के चैप्टर में क्या पढ़ा था कि भाई फेफड़ों में जब सांस आती है तो आपको मैंने क्या बताया था, फेफड़ों में कौन भरा हुआ होता है? ब्लड। ये बात बताई थी ना मैंने। और फिर मैंने क्या बताया था कि जब हम सांस लेते हैं तो भाई एल्वियोली के अंदर, ठीक है, एल्वियोली के अंदर यानी हिंदी में जिसे हम कूपिकाएँ कहते हैं, उसमें जब ब्लड जाता है और हवा जाती है हमारे नाक से अंदर, तो ऑक्सीजन को उसके अंदर डाल देती है और CO2 को बाहर निकाल देती है। यही हमने पढ़ा था। तो बच्चों यही केस है कि जब फेफड़ों के अंदर ब्लड आता है, फेफड़ों के अंदर ब्लड आता है और प्लस एयर आती है, तो एयर का कौन सा हिस्सा ब्लड में चला जाता है? ऑक्सीजन वाला हिस्सा। ध्यान से सुनना मैंने क्या बताया, फेफड़ों के अंदर ब्लड आता है और एयर आती है, तो एयर का कौन सा हिस्सा ब्लड के अंदर चला जाता है? ऑक्सीजन। कौन सा हिस्सा चला जाता है? ऑक्सीजन। अरे ब्लड तो फेफड़ों में रहेगा ही, ठीक है, क्योंकि फेफड़ों में ब्लड रहेगा तभी तो वो ऑक्सीजन कैरी कर पाएगा। ये बात हमने पढ़ी थी कि भाई ब्लड का काम क्या होता है? ऑक्सीजन कैरी करना, बताया था ना मैंने आप सभी को। तो ब्लड का क्या काम है? ऑक्सीजन कैरी करना। लेकिन कैरी करने के लिए अब एक बात बताओ, अगर मान लीजिए आपकी फॉर एग्जाम्पल पेप्सी की शॉप है, ठीक है भाई, पेप्सी की दुकान है, तो जब आप पेप्सी की दुकान है आपके पास, तो भाई क्या करेंगे आप? पहले पेप्सी कैरी करने तो जाएँगे ना। चलो ठीक है, आप बाद में बहुत बड़े डीलर बन गए तो आपके पास ट्रक लेकर आ रहा है, तो ट्रक भी तो क्या कर रहा है, कैरी करके ला रहा है ना आप तक, ठीक है। अगर आप भाई पेप्सी के बहुत बड़े डीलर हो तो पेप्सी अगर फैक्ट्री से आ रही है तो ऐसा तो है नहीं कि वहाँ बनी और फटाक से आपके पास आ गई, ठीक है। तो हुआ क्या, वहाँ पे बनी, पैक किया गया, रखा गई, कैरी करके लाई गई, तो कैरी करके कोई तो लेकर आया ना। तो वही चीज है बच्चों कि ब्लड को पूरे शरीर में पहुंचाना है तो कैरी कुछ ना कुछ तो करके लेकर आना पड़ेगा। तो बच्चों ब्लड हमारे लंग्स में गया, उसने एयर कैरी किया और एयर का कौन सा हिस्सा अपने अंदर रख लिया? ऑक्सीजन। तो ब्लड कैसा हो चुका है अब? ब्लड हो गया ऑक्सीजनेटेड। ब्लड कैसा हो गया? ऑक्सीजनेटेड, यानी ऑक्सीकृत हो गया। क्या हो गया? रक्त कैसा हो गया? ऑक्सीकृत हो गया। अब बच्चों ब्लड जो होता है ना, जब ऑक्सीजनेटेड हो जाए और लंग्स से, कहाँ से? लंग्स से हार्ट में एंटर करे, लंग्स से कहाँ एंटर कर रहा है अब ये? एंटर्स, एंटर्स हार्ट, ठीक है, एंटर्स इन हार्ट, ठीक है। कहाँ पे भाई? दिल में एंट्री कर रहा है। किसमें एंट्री कर रहा है? दिल में एंट्री कर रहा है। कौन? ब्लड। कौन एंट्री कर रहा है? ब्लड एंट्री कर रहा है। कहाँ से? फेफड़ों से दिल में। किसमें एंटर कर रहा है? फेफड़ों से दिल में एंटर कर रहा है, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं, या एक साथ लिख देता हूँ, एंटर्स फ्रॉम, ठीक है, एंटर्स, एंटर्स In heart from lungs, from lungs, from lungs. Hindi वाले क्या लिखेंगे? दिल में फेफड़ों से क्या कर रहा है? प्रवेश कर रहा है। दिल में फेफड़ों से प्रवेश कर रहा है। कौन? ब्लड। कैसा ब्लड? ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीकृत रक्त, ठीक है। तो बच्चों याद रखना, जब फेफड़ों से, जब फेफड़ों से ब्लड किसमें एंटर करता है? दिल में, तो वो किस हिस्से से एंटर करता है? ध्यान से देख लो, पल्मोनरी वेन। याद है मैंने अभी कुछ आपको उसमें बताया था कि पल्मोनरी वेन एक ऐसी वेन है जो भाई हमें क्या करना पड़ता भाई, हमें यानी इसे एक्सेप्ट करना पड़ता है धमनियों के। आपको मैंने तीन टॉपिक पढ़ाए थे, क्या क्या टॉपिक पढ़ाए थे भाई? एक टॉपिक पढ़ाया था मैंने आपको आर्टरी, एक पढ़ाया था वेन, एक पढ़ाया था कैपिलरी। तो मैंने आर्टरी और वेन में एक्सेप्ट वाली चीजें लिखवाई थी, ठीक है, कि जितनी भी वेन्स होती हैं वो भाई ऊपर ऊपर होती हैं, जितनी भी आर्टरी होती हैं वो अंदर, अ, डिप्ड होती हैं, लेकिन मैंने बताया था इसको छोड़कर। तो क्यों बताया था? क्योंकि बच्चों ये इकलौती ऐसी, अ, यानी क्या है, वेन है जो बॉडी के अंदर डीपली पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? डीपली। तो अब ध्यान देंगे बच्चों, पल्मोनरी वेन, ये पल्मोनरी वेन जो होती है कहाँ से जुड़ी होती है? लंग से जुड़ी होती है। और लंग से, फ्रॉम लंग्स, लंग से क्या लेकर आती है भाई? ब्लड लेकर आती है। लंग्स से ब्लड लेकर आती है और दिल के अंदर आ जाता है। कौन? ब्लड। तो ध्यान रखना, फेफड़ों से जब पहली बार ब्लड दिल में आता है तो कौन से रास्ते से आता है? पल्मोनरी वेन से। हिंदी में कहते हैं इसको फुसफुसीय सिरा। क्या कहते हैं? फुसफुसीय सिरा। हिंदी वाले बहुत आराम से याद कर सकते हैं। कैसे? फेफड़ों का दूसरा नाम, फेफड़ों का दूसरा नाम क्या होता है? फुसफुसीय। फुसफुसीय भाई फेफड़ों का जो दूसरा नाम होता है वो फुसफुसीय होता है। तो सीधी बात है, फुसफुसीय सिरा। तो फुसफुसीय सिरा का मतलब क्या हुआ? फेफड़ों से आने वाली क्या भाई? सिरा। फेफड़ों से आने वाली सिरा। इंग्लिश वालों को तो चलो फिर भी थोड़ा अलग है, पल्मोनरी, कोई रूल नहीं, कोई रेगुलेशन नहीं, लेकिन फुसफुसीय सिरा का मतलब क्या हुआ? फेफड़ों को दिल से जोड़ने वाली सिरा। तो याद रखना बच्चों, फेफड़ों से जब पहली बार ब्लड, कौन सा ब्लड? ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है दिल में, तो किस जगह से एंटर करता है? पल्मोनरी वेन से, फुसफुसीय सिरा से एंटर कर गया। एंटर करके कहां पर इकट्ठा हो जाता है? जल्दी बता दो भाई ब्लड। भाई ये एंटर हो गया। अबे यार ऐसा क्या है इसमें, टाइट हो जाता है बिल्कुल। हम्म, तो भाई ये ब्लड आ गया इसमें, ये ब्लड आ गया, ब्लड के ड्रॉप्स आ गए इसमें, ठीक है।
ये पूरी तरीके से भाई इसमें ब्लड फिल हो गया। ऐसे ड्रॉप वाइज पूरा ब्लड इसके अंदर क्या हो जाएगा, फिल हो जाएगा। किसमें फिल हो जाएगा भाई, किसमें फिल हो जाएगा? लेफ्ट एट्रियम में फिल हो जाएगा। किसमें फिल हो जाएगा? लेफ्ट एट्रियम में फिल हो जाएगा। हिंदी में कहते हैं बायां आलिंद। तो याद रखना, हमेशा ब्लड पहले हमारे दिल के उल्टे हिस्से, उल्टा मतलब बाएँ, मतलब बाएँ बोले तो लेफ्ट हिस्से में आता है। ब्लड हमेशा दिल के किस हिस्से में आता है? पहले लेफ्ट में। आपको याद करने का भी आसान तरीका है, दिल कौन से हिस्से में? लेफ्ट में, तो इसलिए आएगा भी किसमें? लेफ्ट में। इस तरीके से याद कर लो कि भाई दिल हमारा लेफ्ट हिस्से में है तो इसलिए ब्लड भी किस हिस्से से आएगा? लेफ्ट हिस्से से ही आएगा। अब ब्लड आ गया। अब बच्चों आप ये देख रहे हो, ये रास्ता देख रहे हो, ये रास्ता ना कुछ इस तरीके से होता है ऐसे, और ये ऐसे फूलता है, ऐसे छोड़ता है, ऐसे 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 खुलता है और ऐसे बंद होता है, ऐसे खुलता है, ऐसे बंद होता है। मतलब क्या, जैसे ही खुला खून नीचे गिरा, और जैसे ये हुआ खून बंद हो गया, फिर ऐसे गिरा खून गिर गया, फिर ऐसे किया बंद हो गया। तो इस तरीके से ये एक तरह के वाल्व होते हैं। क्या होते हैं? वाल्व होते हैं। इसे क्या बोला जाता है? वाल्व। तो याद रखना बच्चों, लेफ्ट एट्रियम के इस रास्ते को, लेफ्ट एट्रियम के इस रास्ते को, इस रास्ते को क्या बोला जाता है? बाइस्कस्पिड वाल्व। क्या बोला जाता है? बाइस्कस्पिड वाल्व। क्या बोला जाता है बच्चों? बाइस्कस्पिड वाल्व। हिंदी में बोला जाता है बाइस, बाइस्कस, बाइस्कस्पिड पिड कपाट। क्या बोला जाता है? बाइस्कस्पिड कपाट। ठीक है, क्या बोला जाता है? बाइस्कस्पिड कपाट, या हिंदी में एक और नाम है इसका, ठीक है, वो नाम मैं भूल रहा हूँ, चलो मैं बता दूँगा। वैसे बाइस्कस्पिड कपाट भी बोला जाता है इसको, ठीक है, इसका नाम सेम होता है बाइस्कस्पिड कपाट। अब देखो होगा क्या, मैंने बताया था ना कि जब वो ऐसे खुलता है, ऐसे ऐसे खुलता है तो खून गिरता है, और ऐसे करता है खून बंद, ऐसे करता है खून गिरता है, ऐसे करता बंद। तो अब ये क्या होगा, ऐसे खुलेगा, खुलते ही क्या होगा, सारा का सारा ब्लड, सारा का सारा ब्लड, सारा का सारा ब्लड इसमें भर जाएगा, सारा का सारा ब्लड इस बड़े चैम्बर में भर जाएगा। ठीक है, मैं यहाँ एरो बना देता हूं पहले, ये नीचे आ गया ऐसे, ये नीचे आ गया ऐसे, ठीक है, सारा का सारा ब्लड भाई इसमें क्या हो गया, भर गया, सारा का सारा ब्लड इसमें क्या हो गया, भर गया। अब आपको मैंने बताया था कि भाई नहीं, मैंने नहीं बताया था, सॉरी, आपको ये बात पता है कि दिल क्या करता है भाई, आवाज अगर सुनोगे धक धक करता है, तो वो धक धक आवाज जो करता है वो कैसे कर रहा है भाई, ठीक है, आप देखते होगे जरूर कोई इसको बड़ी तेज प्रेशर, अगर आप अपने भाई बहनों के ना देखना चेस्ट पे ऐसे कान लगाना, तो आप पता है क्या देखोगे, जब आप कान लगाओगे तो वहाँ पे ना एक बड़ी तेज आवाज अपने आप आ रही होगी, धक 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 की आवाज आ रही होगी। उसमें आप क्या देखोगे, जब ऐसे मतलब एक बार तेज आवाज आएगी, एक बार धीरे, तो ये तेज और धीरे आवाज है क्या फर्क, मतलब क्या, ये देखो, अब ये मैंने बताया था ना कौन है ये, ये आपका मस्कुलर वॉल है, ठीक है। और मैंने आपको यह भी बताया कि लेफ्ट वेंट्रिकल एक कौन होता है? पंप चैम्बर होता है। पंप चैम्बर मतलब क्या? एक ऐसा चैम्बर जो खाली है लेकिन वो पंप करता है, बीच बीच में ऐसे पंप करता है। मतलब क्या, एक बार ऐसे किया फिर पीछे, एक बार ऐसे किया फिर पीछे। आपने कई मूवीज में भी देखा होगा कि बंदों का एक्सीडेंट हो जाता है, उनको ऑक्सीजन नहीं आ रही होती है, तो एक पंप सा लगा देते हैं वो लोग, ठीक है। वो अपने आप क्या होता है, एक बार पिचक रहा होता है, एक बार फूल रहा होता है, एक बार पिचक रहा होता है, एक बार फूल रहा होता है। तो वो पंप क्या कर रहा है, क्योंकि उस टाइम पे बंदे का हार्ट सही से काम नहीं कर पाता है, तो एक आर्टिफिशियल हार्ट जैसा बना देते हैं वो, ताकि वो पंप करता रहे, ताकि वो क्या करता रहे, पंप करता रहे। तो बस ये हमारा जो ये चैम्बर है, कौन, लेफ्ट वेंट्रिकल, बायां निलय, ये एक पंप चैम्बर होता है जो क्या करता है, जैसे ही ब्लड उस चैम्बर में आता है, जैसे ही ब्लड इस चैम्बर में आता है, एक जोरदार धक्का लगता है, एक जोरदार प्रेशर लगता है, और ये सारा का सारा ब्लड कहाँ उठ जाता है, ऊपर की तरफ उठ जाता है। किधर की तरफ उठ जाता है, ऊपर की तरफ उठ जाता है। और ऊपर उठ के हमारे शरीर की सबसे बड़ी धमनी, हमारे शरीर की सबसे बड़ी आर्टरी कौन सी होती है, ऑर्टा। कौन सी होती है, ऑर्टा। याद रखना, हमारे शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी धमनी होती है भाई, महाधमनी। और हमारे शरीर की सबसे बड़ी आर्टरी कौन सी आर्टरी होती है, ऑर्टा। कौन सी होती है, ऑर्टा। और ये ऑर्टा से जो ब्लड है, कौन सा वाला ब्लड है ये, ऑक्सीजन वाला। कौन सा वाला ब्लड है, ऑक्सीजन वाला। इस ऑर्टा से कहां चला जाता है भाई, ऑर्टा से चला जाता है बॉडी में। मैं ये कहां पे लिख दूं इसे, मान लो ये जो ब्लड है ये यहां से कहां चला गया, बॉडी में चला गया। भाई यहां से ब्लड किसमें चला गया, बॉडी में चला गया। तो मान लीजिए मैंने बना दी यहां पे बॉडी, क्या बना दी मैंने यहां से, बॉडी। अब भाई ऑर्टा से कौन सा वाला ब्लड गया है, ऑक्सीजनेटेड। ये ब्लड गया ऑक्सीजनेटेड। ऑक्सीजनेटेड बोले तो बच्चों, ऑक्सीजनेटेड का मतलब क्या, ऑक्सीकृत रक्त कहां चला गया, शरीर में। शरीर में कौन सा वाला ब्लड चला गया, ऑक्सीजन वाला, ठीक है। अब करेगा क्या, अब ब्लड का काम क्या बताया था मैंने आप लोगों को, ब्लड का काम क्या बताया कि ब्लड पूरी बॉडी में घूमेगा, ऑक्सीजन कैरी करके घूम रहा है, जहां जहां पे ऑक्सीजन की जरूरत होता जाएगा, जहां पे जहां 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 पे ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी वो क्या करेगा, ऑक्सीजन दे देगा, उससे CO2 ले लेगा, ऑक्सीजन दे देगा, उससे CO2 ले लेगा। कहेगा भाई क्या हुआ, क्या बड़े भाई तुम कमजोर से लग रहे हो, बड़े थके थके से लग रहे हो। कह रहा यार ऑक्सीजन नहीं है मेरे पास। कह रहा भाई मैं हूं ना, मैं मेरा काम क्या है, ऑक्सीजन लेकर आना, ऑक्सीजन लेकर जाना, यही काम है मेरा। ले भाई मेरे से ऑक्सीजन पकड़, लेकिन बदले में क्या चाहिए, CO2। क्यों? क्योंकि CO2 तेरे को दुख, दुख, दुख दे रहा है, तो भाई तेरा दुख मेरा दुख, लास्ट अपना CO2 मुझे दे दे। कौन बोल रहा है ये सारी बातें? ब्लड बोल रहा है। ऑक्सीजन दे रहा है, CO2 ले रहा है, ऑक्सीजन दे रहा है, CO2 ले रहा है। यही काम करते करते पूरे शरीर में घुमाया वो, यही काम करते करते क्या कराया, पूरे शरीर में घुमाया। और पूरे शरीर में जब घूम कर आया तो अब जो ब्लड बॉडी से वापस दिल में जाएगा तो वो ब्लड अब कैसा होगा भाई, क्योंकि वो O2 तो दे चुका है और अब उसकी बॉडी में क्या आ गया है, यानी अब जब ब्लड ने पूरे शरीर का चक्कर मार लिया, जब ब्लड ने पूरे शरीर का चक्कर मार लिया तो शुरुआत में तो वो क्या काम कर रहा था, ऑक्सीजन दे रहा था, CO2 ले रहा था, ऑक्सीजन दे रहा था, CO2 ले रहा था। अब ऑक्सीजन हो गया खत्म, अब उसके पास क्या भर गया है, CO2 भर गया है। तो अब ब्लड कैसा हो चुका है, ब्लड हो चुका है डीऑक्सीजनेटेड। ब्लड कैसा हो चुका है, डीऑक्सीजनेटेड। हिंदी में क्या बोलेंगे, अऑक्सीकृत रक्त, अऑक्सीकृत रक्त। समझ में आई बात? क्यों बोलेंगे? क्योंकि बच्चों ब्लड अब कैसा हो चुका है, CO2 वाला ब्लड हो चुका है, उसके अंदर ऑक्सीजन नहीं बची, इसलिए अऑक्सीकृत, डीऑक्सीजनेटेड। ठीक है, अब ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या करेगा, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या करेगा, यहां से आगे बढ़ेगा, यहां से आगे बढ़ेगा और इसमें चला जाएगा, इस नस में चला जाएगा। ये नस देख रहे हो, ये नस चला जाएगा। इस नस को बच्चों क्या बोला जाता है, इस नस को बोला जाता है मेन वेन। क्या बोला जाता है, मेन वेन, हिंदी में प्रमुख सिरा। जिस तरीके से बच्चों, ये कहीं सिपरा मत समझ लेना, सिरा है ये, ठीक है। जिस तरीके से बच्चों महाधमनी यानी सबसे बड़ी, सबसे बड़ी आर्टरी कौन है, ऑर्टा है, उसी तरह सबसे बड़ी वेन, सबसे बड़ी सिरा कौन सी सिरा है, मेन वेन, प्रमुख सिरा। इसका एक और नाम होता है वेना कावा। क्या नाम होता है, वेना कावा, इसका दूसरा नाम है। ठीक है बच्चों, तो मेन वेन को, प्रमुख सिरा को वेना कावा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, वेना कावा भी कहा जाता है। और याद रखना, प्रमुख सिरा में कैसा ब्लड आता है, ये पूछा गया है एक बार क्वेश्चन कि पल्मोनरी वेन में, पल्मोनरी वेन में कैसा ब्लड आता है, तो आप दोगे आंसर ऑक्सीजनेटेड। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि मेन वेन में, क्योंकि देखो वो पल्मोनरी ये मेन, तो दोनों में फर्क है, कहीं कुछ भी समझ जाओ उल्टा सीधा। तो पल्मोनरी वेन में अब देख लो एंट्री हर बार ब्लड की एंट्री, पहले मेरी बात को ध्यान से सुनना, ब्लड की एंट्री यहां भी हो रही है तो वेन में हो रही है, ब्लड की एंट्री यहां भी हो रही है तो वेन में हो रही है, हो रही है हर बार वेन में ही एंट्री, लेकिन इधर वाले वेन में, इधर वाले वेन में अगर आप देखोगे तो पल्मोनरी वेन है। क्यों? क्योंकि इसमें जो ब्लड एंटर हो रहा है वो कैसा हो रहा है, ऑक्सीजनेटेड। और यहां पे जो वे, वेन है वो मेन वेन है। क्यों मेन वेन? क्योंकि भाई बॉडी से गंदगी दूर करना सबसे बड़ा अहम काम है, है कि नहीं है? सही बात। तो बच्चों गंदगी यहां पे कौन है? CO2, उसी को तो दूर करने के लिए काम करेगा। तो CO2 वाला ब्लड जो एंटर करेगा वो कहां से करेगा? मेन वेन से, हिंदी में प्रमुख सिरा से, जिसका दूसरा नाम क्या है? वेना कावा। अब बच्चों ये ऑक्सीजन वाला ब्लड इसमें आ गया, ये ऑक्सीजन वाला, सॉरी CO2 वाला ब्लड इसमें एंटर कर गया। कौन सा वाला ब्लड एंटर कर गया? CO2 वाला। अब देखो इसको ना मैं CO2, ताकि आपको थोड़ा ध्यान रहे कि ये ब्लड कैसा है CO2, तो मैं ना इस ब्लड के अंदर थोड़ा काला कर देता हूं। इससे क्या होगा, आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई ब्लड के अंदर क्या मिल चुका है, CO2 मिल चुका है। ब्लड के अंदर क्या मिल चुका है, CO2। और यहां पे मैंने प्योर रेड बनाया। प्योर रेड क्यों बनाया? क्योंकि ब्लड कैसा था, ऑक्सीजन वाला। और यहां पे थोड़ा काला काला क्यों कर दिया मैंने? ताकि कुछ गंदगी मिल गई है, खून के अंदर गंदगी मिल गई है। और वो गंदगी कौन है? CO2, क्योंकि CO2 तो हमारे किसी काम का ही नहीं है। ठीक है जी। अब ये ब्लड, हाँ भाई, यहां से टपक के, यहां से टपक के इसमें आ जाएगा, सही बात है, यहां से टपक के इसमें आ जाएगा, यहां से टपक के इसमें आ गया भाई, ठीक है, ये इसमें आ गया। इसको थोड़ा काला काला कर देते हैं। ब्लड में इस टाइम पे यहाँ पे कौन सा ब्लड है? CO2 वाला। अब आपको पता है भाई मस्कुलर वॉल इधर है तो मस्कुलर वॉल इधर भी तो है, लेकिन जिस रास्ते से इसने एंट्री की है बच्चों, जिस रास्ते से इसने एंट्री की है उस रास्ते का नाम क्या है? उस रास्ते का नाम है ट्राइस्कस्पिड। क्या नाम है? ट्राइस्कस्पिड वाल्व। ठीक है, क्या है? ट्राइस्कस्पिड, ट्राइस्कस्पिड कपाट। क्या बोला जाता है इसको? ट्राइस, ट्राइस्कस्पिड कपाट। तो यह ध्यान रखना कि इस वाल्व का नाम क्या है, ट्राइस्कस्पिड, और उस वाल्व का नाम क्या है, बाइस्कस्पिड। ठीक है, अब आपको मैंने बताया ये कौन है, मस्कुलर वॉल। अब आपको पता है कि हाँ जी, ब्लड बॉडी से कहां आया, वेना कावा में। वेना कावा से कहां एंट्री की उसने, राइट एट्रियम में। ध्यान देना, वेना कावा से एंट्री कहां पे की उसने, राइट एट्रियम में। फिर राइट एट्रियम से ट्राइस्कस्पिड वाल्व से कहां नीचे गिर गया वो, राइट वेंट्रिकल में। कहां गिर गया वो, राइट वेंट्रिकल में। और आपको पता है कि जब लेफ्ट वेंट्रिकल एक चैम्बर है तो राइट वेंट्रिकल भी कौन होगा, एक चैम्बर। और इसके भी चारों तरफ कौन है, मस्कुलर, मस्कुलर वॉल है। वो भी क्या करेगा, एक जोरदार पंप करेगा। क्योंकि देखो अगर आपने गाना सुना है धक धक करने लगा दिल, ये वाला गाना सुना है ना माधुरी दीक्षित का, धक धक करने लगा, तो बच्चों उसने गाना जो ऐसा बनाया, ठीक है, उस गाने से आपने क्या सीखा कि उसने गाना बोला धक धक करने लगा। कभी उसने ऐसा बोला धक धक धक, भाई फटाफट धक, और भी बहुत सारा धक ये करने लगा, ऐसे बोला उसने? नहीं बोला। क्यों नहीं बोला भाई, क्या रीजन है कि इतना सारा धक नहीं बोला, सिर्फ दो बार धक धक करने लगा? ठीक है, तो ये धक धक के बाद तीसरा धक नहीं आ रहा, चौथा धक नहीं आ रहा, क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि बच्चे दो ही बार धक हो रहा है। कहां पे? पहला कहां हुआ, लेफ्ट वेंट्रिकल में, जब ऑर्टा से होता हुआ कहां चला गया, बॉडी में। दूसरा कब, जब बॉडी से CO2 लेके यहां पर आया, अब ये दूसरा धक होएगा। ठीक है, तो गाना इस प्रकार से बना है क्योंकि माधुरी दीक्षित ने ये चैप्टर मुझसे पढ़ लिया था। ठीक है, अब ये मत बोलना उस टाइम आप पैदा हुए थे, तो भाई हो सकता है, क्या पता पिछले जन्म में हो, पढ़ाता हूँ मैं, ठीक है। तो इस प्रकार से बच्चों जब यहाँ पे दूसरा धक होएगा तो दूसरे धक से इसने यहाँ पे एंट्री ली, और कौन सी नस से, कौन सी नस से, पल्मोनरी आर्टरी से। कौन सी आर्टरी से? पल्मोनरी आर्टरी। वो क्या है? पल्मोनरी वेन, जहाँ से एंट्री हो रही है। ये है पल्मोनरी, वो सॉरी, वो है पल्मोनरी वेन जहाँ से एंट्री हो रही है, और ये है पल्मोनरी आर्टरी जहाँ से क्या हो रहा है? आउट हो रहा है। दिल से क्या हो रहा है? आउट हो रहा है, बाहर जा रहा है। दिल से कहाँ जा रहा है? बाहर जा रहा है। समझ में आ रही है मेरी बात? अच्छा, अब ये बाहर जो जा रहा है कहाँ जा रहा है? क्या दिल से बाहर गिर गया? कहाँ गिर गया? पेट में गिर गया, किडनी में गिर गया, साइड में गिर गया? ऐसा तो नहीं है। कहाँ गिरा? तो गिरा कहाँ? टू लंग्स, मतलब कहाँ पे चला गया ये बच्चों? ये जो है दिल से कहाँ चला गया? फेफड़ों में चला गया। क्या चला गया? फेफड़ों में चला गया। कौन चला गया? ये, ये कौन सा वाला ब्लड? CO2 वाला ब्लड। ये CO2 वाला ब्लड जो है बच्चों, ये CO2 वाला जो ब्लड है, इसमें लिख देता हूँ मैं, इसमें लिख देता हूँ CO2। हाँ जी, CO2 वाला ब्लड जो है बाहर चला गया। बाहर किसमें चला गया? बाहर चला गया फेफड़ों में। क्योंकि फेफड़ों में क्या होता है? फेफड़ों में एल्वियोली कुपिकाएँ क्या करती हैं? CO2 को बाहर करती हैं, O2 को अंदर करती हैं। याद आया वो टॉपिक? टॉपिक याद आया सभी को कि बच्चों यही CO2 वाला ब्लड जब इस फेफड़े में दोबारा जाएगा तो CO2 को बाहर निकालेगा, O2 को अंदर डालेगा, और जैसे ही O2 को अंदर डालेगा फिर यहाँ से इसमें आएगा, फिर नीचे जाएगा, फिर पहला धक होगा, फिर बॉडी में जाएगा, फिर बॉडी CO2 निकालेगा, फिर वेना कावा से राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, दूसरा धक होगा, बाहर निकलेगा वापस फेफड़ों में। तो यही चक्र क्या होगा? बार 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 यही चक्र चलता रहेगा। क्या सभी बच्चों को ये बात समझ में आ गई? क्लियर हो गया पूरी तरीके से? तो बच्चों आज की क्लास में मैंने आपको ये पूरी चीजें डिटेल में समझा दी हैं, जल्दी से नोट कर लो, और अगर फिर भी कोई डाउट लगे किसी बच्चे को तो मुझसे ये पूछ लेना, ठीक है। इसको नोट करो, फिर मैं आपको इसका फ्लो चार्ट बनवाता हूँ। क्या बनवाता हूँ? फ्लो चार्ट। क्योंकि कभी-कभी डायग्राम, देखो ये डायग्राम पहले बहुत आते थे, मैं आपको रियल बताऊँ, ये डायग्राम पहले पेपरों में बहुत आते थे। मैं अभी भी कहूँगा कि आप बना के चलो, क्योंकि देखो इस बार कोर्स कटा, कट गया है तो हो सकता है भाई डायग्राम बनाने के लिए आ जाए। तो इस वाले डायग्राम की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से करनी है, और प्लस अभी एक फ्लो चार्ट भी बना के दिखा रहा हूँ, उसकी भी डायग्राम की प्रैक्टिस करनी है, और इसके बारे में जो भी लिखा हुआ है वो आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, ठीक है। नोट कर लो, ठीक है। नोट्स में आपको ये डायग्राम वगैरह सब मिलेंगे बने हुए, टेंशन मत लो, लेकिन फिर भी आप अपनी तरफ से बनाओ। मैं यही चाहूँगा कि आप अपनी तरफ से बनाओ, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। बना लो, फिर एक फ्लो चार्ट बना देता हूँ।
चलो ठीक है, देखो बच्चों ये सभी को समझ में आ गया होगा जहाँ तक मैं उम्मीद करता हूँ, और अगर फिर भी नहीं आया तो नेक्स्ट क्लास में मेरे, यानी कि मुझे कल तक बता देना ताकि मैं नेक्स्ट क्लास में आपका डाउट ले लूँ इस वाले का, ठीक है। वैसे तो मैंने एक एक चीज देखो बड़े आराम आराम से धीरे धीरे समझाई है, ठीक है। वीडियो पॉज करके इसे नोट करना और समझ लेना, ठीक है। चलो अब मैं आपको फ्लो चार्ट बनवा देता हूं, ठीक है, कैसे बनाना है देख लो। यहां पे बनाया मैंने लंग्स, फेफड़े, ठीक है। फिर यहां पे मैंने हार्ट के चारों चैम्बर बना दिए, चारों चैम्बर बना दिए। ये है आपका लेफ्ट एट्रियम, जिसे हम लोग कहेंगे बायां आलिंद। फिर यहाँ से खून नीचे आएगा, यहाँ से जो ब्लड आ रहा है ये क्या आ रहा है, ब्लड। और कैसा ब्लड आ रहा है, ऑक्सीजनेटेड, ठीक है। रक्त आ रहा है, कैसा रक्त आ रहा है, ऑक्सीकृत रक्त, ऑक्सीकृत रक्त, ठीक है। फिर यहाँ पर आता है लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है, बायां निलय, ठीक है। फिर यहाँ से ब्लड, यहाँ से ब्लड कहाँ जाता है बच्चों, यहाँ से जाता है बॉडी में। यहाँ से ब्लड किसमें जाता है, बॉडी में, ठीक है, ठीक, ब्लड जाता है बॉडी में। और यहाँ आते आते ब्लड कैसा हो जाता है, डीऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीकृत रक्त हो जाता है, मतलब उसमें CO2 मिल जाता है। उसमें क्या मिल जाता है? CO2। और ये कहाँ जाता है बच्चों? ये जाता है आपके, मतलब क्या भाई, ये आपके बॉडी में गया, ठीक है, ये आपके बॉडी में गया। मैं एक काम करता हूं, यहां से आपके बॉडी में गया, ब्लड गया आपके बॉडी में, शरीर में, और शरीर से फिर जो ब्लड है, शरीर से जो ब्लड है वो कैसा बन गया, क्योंकि इधर जो ब्लड गया है शरीर में वो ऑक्सीजनेटेड गया है, ठीक है, ऑक्सीकृत गया है, लेकिन बॉडी में जाने के बाद जो ब्लड बना, जो ब्लड निकला वो कैसा बना? डीऑक्सीजनेटेड। यही था ना भाई, बॉडी में जाने तक ऑक्सीजनेटेड, लेकिन बॉडी से वापस आते वक्त ये कैसा बन गया? डीऑक्सीजनेटेड, अऑक्सीकृत रक्त। मैंने पूरा देख लो फ्लो चार्ट बनाया है इसका, और क्यों बनाया भाई? ताकि आपको ध्यान रहे कि ब्लड में अब CO2 हो गया, और इस टाइम पे ब्लड में क्या था? इस टाइम पे ब्लड में क्या था? O2। इस टाइम पे ब्लड में क्या था? O2। अच्छा, यहां से अब देखो एक बात ध्यान रखना, ब्लड से भाई यहां जो ब्लड है कौन सा ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट एट्रियम में गया, लेकिन किस रास्ते से गया ये भी लिख लेना, पल्मोनरी वेन से। किससे? पल्मोनरी वेन से, फुसफुसीय सिरा से, फुसफुसीय सिरा से, फुसफुसीय सिरा, ठीक है। अच्छा, अब ये आता है आपका अगला चैम्बर, क्या नाम है इसका? राइट एट्रियम, मतलब दायां आलिंद, दायां आलिंद, ठीक है जी। और ये फिर यहां पर आ जाएगा कहां पे? राइट वेंट्रिकल, ठीक है, दायां निलय, ठीक है। और बच्चों ये जो एंट्री हुई है ये कहां से एंट्री हुई है? मेन वेन से, जिसे हम लोग वेना कावा या प्रमुख सिरा कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रमुख सिरा, प्रमुख सिरा, ठीक है। अब, अब होगा क्या बच्चों, अब राइट एट्रियम में आया, फिर राइट वेंट्रिकल में आया, अब यहां से ब्लड निकल के किसमें जाएगा? अब यहां से ब्लड निकल के जाएगा किसमें भाई? राइट वेंट्रिकल से एक जोरदार धक्का लगेगा और वो कहां जाएगा? सीधा जाएगा लंग्स में। सीधा किसमें जाएगा? लंग्स में। लेकिन किस रास्ते से जाएगा? ये जाएगा किस रास्ते से जाएगा? ये जाएगा पल्मोनरी, पल्मोनरी आर्टरी से। किससे जाएगा? पल्मोनरी आर्टरी। हिंदी में क्या बोलेंगे इसको? फुसफुसिए, फुसफुसिए धमनी। किससे जाएगा? फुसफुसीय धमनी से जाएगा। तो बच्चों यही चीज मैंने आप लोगों को पूरे फ्लो चार्ट में समझा दी है कि लंग्स में सबसे पहले कौन सा वाला ब्लड होगा? ऑक्सीजनेटेड, जो पल्मोनरी वेन से लेफ्ट एट्रियम में, फिर नीचे आएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में एक जोरदार पंप लगेगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ चला जाएगा? बॉडी में। बॉडी में वो ऑक्सीजन छोड़ के CO2 ले लेगा और फिर ब्लड कैसा हो जाएगा? डीऑक्सीजनेटेड। और फिर यहाँ से मेन वेन के थ्रू, किसके थ्रू? मेन वेन के थ्रू राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में, फिर यहाँ पे एक बार और पंप होगा और पंप होके पल्मोनरी आर्टरी से कहाँ चला जाएगा? लंग्स में चला जाएगा, फेफड़ों में। और यही चक्र बार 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 चलता रहेगा। और ये जैसे जैसे मैंने एरो बनवाया है वैसे वैसे ही आपको एरो बनाना है, ध्यान रखना, एरो की गलती मत कर देना, ठीक है। और आपको मैं एक बात और बता दूं, दिल का भाई धक धक जो है ना, वो मैं आपको एक बात और बता दूं, वो धक धक नहीं करता है। इसका असली आंसर है लव डव। दिल का साउंड कैसा होता है? लव डव। ये गवर्नमेंट जॉब के एक उसमें पूछा गया था, जब मैं गवर्नमेंट जॉब के बच्चों को तैयारी करवाता हूँ साइंस की, ठीक है, क्योंकि मैं उन बच्चों को भी पढ़ाता हूँ जो गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी करते हैं, तो उनको जब बच्चों को साइंस में कराया गया तो बता, उनसे पूछा गया था कि सा-, अ, दिल का, दिल के पंप करने का साउंड कैसा होता है, तो मोस्टली बच्चों ने धक धक लगाया था, मोस्टली बच्चों ने, जबकि धक धक नहीं होता, लव डव होता है। क्या होता है? लव डव, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर भाई लिक्विड होता है, ठीक है, लिक्विड का आवाज थोड़ा अलग है, तो वो यही आवाज है बच्चों, ठीक है। तो आप इसे नोट कर लीजिए, आज की क्लास में यहीं खत्म कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसकी पीडीएफ तो आपको प्रोवाइड हो जाएगी और फिर मैं एक्सक्रीशन के तरफ बढ़ूंगा, एक्सक्रीशन उत्सर्जन वाले टॉपिक में, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ में आ गया होगा और इसे नोट कर लीजिए। चलिए बाय।